नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Manoj study point YouTube channel पे। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे vdoexam को लेकर जो आपका 26 और 27 जून को लगा हुआ है। कल यानी आपका 26 यानी आपका फर्स्ट शिफ्ट का पेपर भी होगा। तो देखिए, यहाँ पर आपको सबसे पहले हम बात करेंगे इस वीडियो में कि 150 प्रश्न में से कितने प्रश्न आपको सही करना है जिससे आपका सिलेक्शन हो जाएगा, और ओएमआर सीट भरते समय कौन सी गलती नहीं करना है, ठीक है ना। इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं, क्योंकि देखिए कुछ ही घंटों बाद आपका एग्जाम शुरू हो जाएगा और एग्जाम को लेकर आपके अंदर जो मन में काफ़ी घबराहट हो रहा होगा कि हम इतना पढ़ डालें, कितना हमने, कैसा पेपर आएगा, क्या नहीं आएगा, कितना कर पाएंगे, है ना। तो काफ़ी सभी बच्चों के अंदर ही काफ़ी घबराहट हो रही होगी इस एग्ज़ाम को लेकर, और हो भी रहा होगा, ऐसा नहीं है सभी के साथ हो रहा है। आप ये मत सोचिए कि हमें को बहुत दिक्कत हो रही है कि हमने इतना पढ़ डाला, अभी कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है, है ना। घबराना बिल्कुल नहीं है, आपको बहुत ही धैर्य से पेपर देना है। आप जितने लोगों से पूछेंगे कोई कुछ बताएगा, कुछ और बताएगा, तो उससे आप डाइवर्ट होंगे। इसलिए अब आप किसी से कुछ भी नहीं सुनना है, बस अपने दिल की सुनिए, दिमाग को कंसंट्रेट रखिए एकदम से, और बस आपको एग्जाम बस ये फोकस करना है कि हमें जो भी प्रश्न आएंगे उनको अच्छे समय करके आना है, ठीक है। इस चीज़ को आप समझ लीजिए। और देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे 150 प्रश्न में से कितने प्रश्न आपके सही होने चाहिए। तो देखिए 150 जो प्रश्न आपके होंगे, टोटल आपके 150 प्रश्न होंगे, एक प्रश्न आपका 2 नंबर का होगा। और सबसे बड़ी बात है इसमें नेगेटिव मार्किंग 1/2 है। 1/2 का मतलब है कि मान के चलिए कि एक प्रश्न 2 नंबर का है तो 2 का आधा कितना होता है, 1 नंबर। आप ये मान के चलिए कि अगर आपके 15 प्रश्न अगर गलत होते हैं, है ना, 15 प्रश्न गलत होते हैं तो आपके 15 नंबर कम हो जाएंगे, ठीक है ना, 15 नंबर कम हो जाएंगे। यानी जितने भी प्रश्न आप गलत करेंगे उतने नंबर आपके कम होना है। तो सबसे पहले आपको एग्जाम में कोशिश यही करना है कि गलती, गलत प्रश्नों को आपको करना ही नहीं है, है ना। जितना आपको आए उतना ही करिएगा। और यहाँ पर ओएमआर सीट भरते समय बिल्कुल ये गलती मत करिएगा, जैसे आपका जो रोल नंबर है जो भी आपका यहाँ पे फिल किया करवाया जाएगा ओएमआर सीट में, इस तरीके की ओएमआर सीट आपकी होगी। तो यहाँ पर देखिए 150 प्रश्न होंगे, बहुत ही ध्यानपूर्वक भरना है। और ओएमआर सीट में एक चीज़ का विशेष ध्यान रखिएगा, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, जैसे मान लो प्रश्न पत्र मिल गया तो प्रश्न पत्र में मान लीजिए 3 सेक्शन आपके होंगे, हिंदी, रीजनिंग और आपका जीके का। तो बहुत लोग क्या करते हैं कि हिंदी का जैसे मान लो पहला प्रश्न पढ़ा, उसका आंसर देखा क्या है, मान लो बी नंबर है तो क्या करते हैं बी नंबर में ऐसे फिल कर देंगे। फिर दूसरा प्रश्न पढ़ेंगे, उसमें देखा सी है तो फिर सी भर देते हैं। <clears throat> गोला तो आपको पूरा भरना ही है, इधर उधर नहीं भगना चाहिए, पूरा अच्छे से भरना है। और एक जो लाइन है ना क्वेश्चन में, 4 में एक ही भरिएगा, 2 भर देंगे गलत हो आपको हो जाएगा, इसलिए गलती से भी आपको डबल गोला नहीं करना है। तो आप देखिए जब क्वेश्चन आप पहला देखेंगे फिर गोला भरेंगे, फिर दूसरा प्रश्न देखेंगे फिर गोला भरेंगे, फिर तीसरा प्रश्न देखेंगे फिर गोला, इसमें क्या होगा ना, टाइम बर्बाद होगा। ऐसे बहुत सारे लोग करते हैं, तो ये गलती आपको नहीं करना है। सबसे पहले आपको क्या करना है, जैसे आपने हिंदी सेक्शन आपने उठाया, 50 प्रश्न है, तो हिंदी में आपको पहले क्या करना है, जो आपके क्वेश्चन पेपर मिलेंगे, जैसे आपको मान लो पहले का बी सही है, दूसरे का सी सही है, तीसरे का ए सही है, है ना, तो उसी आपको प्रश्न पत्र जो आपको पेपर मिलेगा ना, उसी में आपको टिक कर देना है, ऐसे ऐसे टिक कर देना है।
टिक करने के बाद जैसे आपने हिंदी के 50 में से आपने देखा कि हमारे जो 40 प्रश्न थे बिल्कुल सही हमें आ रहे थे और हमने कर दिया, तो अब आप क्या करिए, ओ एम आर सीट उठाइए और जल्दी से आपको 40 प्रश्न भर देना है, ठीक है ना। हिंदी कंप्लीट हो गया। अब इसके बाद जीके उठा लीजिए, ये तो आप हिंदी और जीके एक साथ पहले कर लीजिए, हिंदी जीके एक साथ कर लीजिए और ओ एम आर सीट में भर दीजिए, है ना। जैसे रीजनिंग, अब देखो ऐसा मत सोचिएगा कि पहले हम पूरा पेपर ही कर लें फिर लास्ट में भरेंगे। कई बार क्या होता है कि आप पेपर करते समय कर तो लेते हैं लेकिन कभी-कभी टाइम मैनेजमेंट नहीं कर पाते, फिर आपको गोले भरने का टाइम कम पड़ जाता है, तो फिर लास्ट में आप गोले नहीं भर पाते हैं। तो ये भी गलती आपको नहीं करना, इसलिए जितना आप पहले सेक्शन का करें उतना गोला भर दें, एक एक क्वेश्चन को देख के नहीं भरना है। हिंदी में अगर पूरा कर लिया पूरा भर दीजिए, जीके में पूरा कंप्लीट हो गया पूरा भर दीजिए, रीजनिंग में पूरा हो गया रीजनिंग का भर दीजिए, इस तरीके से। तो पहले क्या करना है कि जब आपको 150 प्रश्न पत्र मिलेंगे, 150 प्रश्न मिलेंगे प्रश्न पत्र में, तो आपको जितने प्रश्न आ रहे हैं, मान लो आपको हिंदी में मान लो हम मान के चलते हैं कि चलो 35 प्रश्न आपको लग रहा है कि हमको बिल्कुल सही आ रहे हैं, जी के जी एस में मान लो आपको 30 आ रहे हैं, वो भी आपने कर लिया, रीजनिंग में मान लो आपको 35 प्रश्न लगा कि हमें बिल्कुल आ रहे हैं, सही कर लिया, तो पैंतीस पैंतीस सत्तर और सत्तर तीस कितने हो गए 100। यानी आपको ये पता चल गया कि डेढ़ सौ प्रश्न में, डेढ़ सौ प्रश्न में 100 प्रश्न आपको बिल्कुल ऐसे प्रश्न हैं जो बिल्कुल क्लियर हैं, आपको आ ही रहे हैं। तो आप पहले 100 को अच्छे से कर दीजिए। इसके बाद, है ना, इसके बाद जिसमें आपको लगे कि ये प्रश्न में 50-50 चांस है, चार ऑप्शन में दो ऑप्शन में डाउट हो रहा है कि ये वाला होगा कि ये वाला होगा, तो उस पर आप थोड़ा सा तुक्का लगा सकते हैं, वो भी बहुत रेयर केस में, ज़्यादा नहीं लगाइएगा क्योंकि ज़्यादा लगाएंगे एक नंबर आपका कटेगा, ठीक है ना। और देखिए यहाँ पर जो सेफ स्कोर आपका होगा ना, सेफ स्कोर मान के चलिए कि अगर आपके दो सौ दस, 210 ये नंबर हो गए, हम ऐसा करते हैं, अगर आपके देखिए 105 अगर प्रश्न आपके सही हो जाते हैं, है ना, 105 अगर प्रश्न आपके बिल्कुल सही हैं, 105 प्लस, ये प्रश्नों की हम बात कर रहे हैं 150 में, अगर आप 105 प्लस प्रश्न अगर बिल्कुल सही कर लेते हैं, यानी नंबर आपके होंगे 210, है ना, तो आप ये मान के चलिए कि आपका एक सेफ स्कोर है, है ना, सेफ स्कोर है, क्योंकि इसमें बहुत सारे लोग गलत भी प्रश्न करेंगे, नेगेटिव मार्किंग है, नंबर भी कम होंगे। आप ये मत सोच के जाइए कि हमें हिंदी में पूरे में पूरे पचासी करके आना है, जीके में पूरे पूरे पचासी करके आना है, रीजनिंग में पचास में पचास पचासी करके आना है, पचास में पचास नहीं करना है, जितने में आपका सिलेक्शन हो जाए उतने करना है। तो अगर आपको 105 प्लस प्रश्न अगर आपको बिल्कुल अगर आ रहे हैं, बिल्कुल सही आ रहे हैं, तो आप बिल्कुल रिस्क मत लीजिएगा। अगर आपको लग रहा है कि हमारे प्रश्न जो है 100 से कम सही हो रहे हैं, तो फिर आप कुछ प्रश्नों में रिस्क ले सकते हैं, है ना, वो भी कम ही प्रश्नों में लीजिएगा, ज़्यादा में नहीं, क्योंकि अगर 100 से कम करेंगे तो भी सिलेक्शन नहीं होने वाला है ना। तो कम से कम 100 के ऊपर प्रश्न तो आपके सही होने ही चाहिए अगर आपको सिलेक्शन चाहिए तो। तो इस चीज़ को विशेष ध्यान रखिए और नेगेटिव मार्किंग का विशेष ध्यान रखिए, और जो भी प्रश्न पहले आपको आता हो ना उसी को पहले अटेंड करिएगा, है ना। बिल्कुल आइए क्या कहते हैं, जल्दबाजी में कभी जो गोले वोले भरते हैं ना तो उसको भी सावधानी से भरिएगा, क्योंकि मान लो प्रश्न पत्र में आपने टिक मार लिया, अब भर रहे हैं पहले का बी सी कहीं नंबरिंग भूल गए तो उल्टा सीधा भर देंगे ना तो फिर सारे ऑप्शन आपके गलत हो जाएंगे। इसलिए बहुत ही सावधानी से भरना है और सभी लोग अच्छे से पेपर करिए, क्योंकि जितना हमने अभी तक पढ़ाया था बहुत पढ़ा दिया आपको, उसी सब आपको देखने को भी मिलेगा। आपको कंसंट्रेट होकर पढ़ना है, एग्जाम देना है, कोई भी डाइवर्ट अब नहीं होना है लास्ट मोमेंट में। और हम भी ऊपर वाले से दुआ करेंगे कि आप सभी का सिलेक्शन हो जाए, जो लोग हमसे पढ़ रहे थे या जिन्होंने अच्छी तैयारी की है उन सब का सिलेक्शन यहाँ पर होना चाहिए। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, बेस्ट ऑफ लक, धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।